नमस्कार, मैं बॉली बॉड एक्टर रमेश गोयल यह जो फिल्म है, हिंदी पीचर फिल्म, साउंड आफ वाटर आपको टाइटल से ही मालूम पढ़ रहा होगा कि यह वाटर के बारे में, पानी के बारे में मैंने इसमें बहुत एहिंग करदार किया है मैं हीरो का दादा का रोल किया है, हीरो के दादा जी यानि कि मैंने अपने टाइम में भी पानी को देखा था और इस टाइम में भी देख रहा हूँ कि पहले हम तालाव का पानी पीते थे, स्वास अच्छा रहता था कोई बीमारी नहीं होती थी लेकिन आज हम पानी को फिल्टर करके पीते हैं तब भी बीमार हो जाते हैं तो बेसिस का यही है कि अगर हम पानी को स्टोर करें और उसको जिस तरह से पहले होता था वोई प्रसियर से अब करें तो निश्चित रुप से स्वास्टी पेच्छा रहेगा और पानी की कमी नहीं होगी तीम इस फिल्म का यह है पूरे फिल्म जो है जो है पानी की उपर है इसके डारेक्टर पूरूसर है मिस्टर स्रवन कुमार राथोड जो राइपर को विलोग करते हैं आज से एक साल पहले उन्होंने फिल्म स्टार्ट की थी जो मेरे साथ भी है मिस्टर स्रुल का राथ वर ये डारेक्टर पोरूरसर रायटर है इन्होंने स्वाहे मिष्टोरी लिखी है डा société पीर्ट किया है पोरूस किया है इन्होंने एक साल पहले फिल्म स्टार्ट की थी पूरी जिन्दगी मैंने दे दी इस फिल्म लाइन को लेकिन मैंने इतना फास्ट प्रोडूसर डिरेक्टर कभी देखा नहीं कि बिदाउट स्टार कास्टिंग और यह फिल्म एक साल में रिलीज हो रही है मैं इसके लिए राथोड साब को शुक्रिया अदा करता हूँ धन्यवाद देता हूँ गवारभवाद देता हूँ कि अगर इस तरह के प्रोडूसर्स हमारी फिल्म डिस्टी में आएगे तो निश्ची तरुप से हमारी फिल्म डिस्टी की बिए तरक्की होगी और एक नई प थेटर से हाँ पर आज की तारीक में मुंबई फिल्म डिस्टी में हैं फिल्म बनाना बहुत आशान है लेकिन इसको रिलीस करना बहुत मुश्किल है जो हमारे राथोड साब ने एक करश्मा दिखा दिया है करके मैं बहुत कुश हूँ और मेरा इसमें बहुत चारोल है आजातर फिल्म है अड़क बड़क बंती ही जिनको कोई देखना नहीं चाहता और खासकर स्टार कास्ट के साथ बनाते हैं जो फिल्म है कुछ चलती है कभी कुछ नहीं चलती है लेकिन ये फिल्म चलेगी एक लेसन है इसमें पानी की बहुत आवशकता है हिंदोस्तान को औ ये को बहुत-बहुत मवारक बात और जो हमारे साथ के लोग यहां पर आए हुए हैं जो एकलाकार हैं टैक्नीशन हैं मिर्क देटर साव हैं हमारी हिरोईन हैं ये सब लोग जो इसके हैं इन सब लोगों ने बहुत मैनत किये और राथ होड़ साथ की धिल्मत का कोई चलना था ये पूरी फिल्म को लिखा है एक एक डैलो लिखा है इसका और बहुत शानदार डैलोग हैं अभी आप फिल्म को देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा मैं इतना ज्यादा न बोलते हुए इतना ही बोलूँगा कि आप इस फिल्म को हाईलाइट करें समस्या क्यों है वो इस फिल्म के माद्यम से देखने को मिलेगी तो मैं ज्यादा न बोलते हुए इतना ही कहूंगा कि आप लोग इस फिल्म को हाईलाइट करें अल्दा बैस थैंक्यू वरी मच्छ नमस्कार आप से जाने चाहेंगे आपकोस यह बड़ा मुद्धा है अचके डाइम पे पानी की जो समस्या है वो सभी जानते है और कई जगा जहां पे देश में सुखा होता है तो कहीं जगा पानी होता है या बहुत सभी अलगने डिपकोलिटी चाने ते राजजियों की प्पानी प्रिक उलगने इंडियान Hierर तो किसा मैं सब्धार चूस किया और कितगा चैने रहा हो रहा है यह इकुली पानी जो समस्या में आलबर इंडिया है पानी के समस्या नहीं है एक्चली में हमारा मैनेजमेंट का कमी है आपने एक बीच में बोला कि ग्राउंड वाटर खतम होते जा रहा है कायदे से हमें ग्राउंड वाटर को हाथ लगाने के अवसकता ही नहीं है कि हमारे पास तीन से चार महिना बरसाथ होती है फ्लड आता है और फ्लड जब तक समुद्र में नहीं मिल जाती तब तक पीने वी जो कि रहते हैं समुद्र में मिलने बाद नंकीन हो जाती है हमारा एक खाना है कि उस फ्लड को पहले से मैनेज किया जाए जो गाओं में आज-काल जो सहरों में जो तलाब को पाटे जा रहे हैं उनको ना पाटते विए फिर से तलाब बनाया जाए और फ्लड को मै जाएगी और हमारा वाटर स्टोरेज भी तैयार हो जाएगा जिससे क्या होगा कि हमारा वीस परसेंट तो यह प्रसेंट में लग जाए कि जिससे एक वाटर साइकल बने कि समुद्र के साथ में और जो खंड वर्सा बोलते हैं अभी आपने वह सुखा और कहीं पानी के ग्राउंड वाटर रिचार्ज करने के लिए तो 15-20 परसेंट में पूरा ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाएगा और हमारी जो ग्राउंड वाटर की बात कर रहे हैं उसकी समस्या खतम हो जाए हमने फ्लट मेनेजमेंट को पूरा बताया हुआ कि किन कार्णों से नहीं ह तो वह ग्रेणी 11 गंडा कैसे यूज कर लेती है जब कि हमारे पाद तीन से चार मेना फ्लाड आता है बरसाथ होती है और उस पानी को बाकी आसाधाट में यूज नहीं कर सकते हैं तो हमने वह बताया कि वह वाटर मेनेजमेंट की कमी है वह ग्रेणी हमसे ज्यादा बेटर है ह हमारे हमारे फिल्म में हमारा मेन करेक्टर है हीरो के रूल में अबराम पांडे जी है वह अभी आने वाले है और काफी अच्छा एक्टर है इस्टार प्लस अगरे में काफी अच्छा उन्हेंने बहुत मेहनत किया और इन्होंने भी बहुत मेहनत किया फिचर में और आई आप तो भी हमारे बागी तिलाकारी हैं आपे, मैं चाहूं करके सबसे आप क्याता भी चाहें एक सवल आप से भी उठता है कि फिल्म कि जिसे काहा संदे 3,330s पर रिलीस होगी एक्रोस इंडिया और फर्म का अज़ी का रिस्पॉंस आ रहा है या फिर अभी स्कीनिंग किसा से रिस्पॉंस आ रहा है तो पताएंगे एक रखी रही है नहीं इसके उनसार तो हमारे पास काफी अच्छा रिस्पांस है और हमने खासकर मैं तो 16 गड़ राइपूर से हूं तो मेरी टीम वहां पर है तो वहां से काफी अच्छा रिस्पांस है और कल हमको यह उन्मीद है कि हमारा जो सीनेवेक्स और स्याम टागिस क्या कि स्याम टागिस में एक इस्थी बनती है अगर फिल्म अच्छी है तो सामने की ट्रेफिक पूरी जाम हो जाती है तो हमको आज से ही वहां बोलना किती ही इंपोरेंट आपके लिए इफ़र बूमागे करो मैं इस मुवी की लीड अक्टरस हूँ तो मैं फिर्स्ट फॉल सबको थैंक्यू करना चाहूंगी और सबसे ज्यादा थैंक्यू मिस्टर श्रावन कुमार सर को जो हमारे प्रद्यूसर है जिन्हों मुझे आपार सबसेंक्याल शाया हूए इस मुझे के लिょ तो हर फैमिली अपने बच्चे को साथ में लेके आए, इस मुवी को देखे, और कुछ सीखे और अपने बच्चे को ग्यान दे कि कैसे वाटर को आप सेव कर सकते हैं, जो हमारे इंडिया में दिक्कत आदी है, कैसे उसे रिजिएशन है, काफी अच्छी टेक्निक से इसको बत है कि उन्हें ये मुवी कैसी लगी और अप सफो ये मुवी अच्छी लगी क्योंकि हमने सबने इसमें बहुत ज्यादा एक करें, महनत सारे टीम ने एकुली महनत करी है, और ये राइपो छृत्रसगर में ये मुवी शूट हुई है, और ही बोला चाहेंगे कि आप सब के ब तो मुझे लगा, क्या मुझे लगा शूट करेंगा। तो लगा करता ही कुछ है, and then we started doing the music, और उनने बहुत अप्रिशेट किया, and I thank him very much for giving me this opportunity to come on stage and do the Needful, and it's a wonderful movie, it should be seen by one and all, and it was a blessing in disguise for everybody, thank you Shravanji, thank you the whole team. And would you like to hear like, कुछ बोलना चाहेंगे इस करम सुप्रियों? जैसा कि सर ने बनाया sound of water, पानी की आवाज, तो पानी की आवाज, खाली पानी की कमी नहीं, पानी तो कम होता है ये, लेकिन बरसात में हमारा जन जीवन भी खराब हो जाता है, वह सारे गाउं, जोपडी, बस्तियां जाती है, तो उसके चलते हम पानी को सेव करते हैं, तो हम जन जीवन को भी बचा सकते हैं, हम गाउं को भी बचा सकते हैं, और हमें पानी की कमी भी नहीं होगी, इस तरह से, सर ने मुझे, as a mother character, heroine की माह हुमें, और उने कास्ट किया इसके लिए इनको बहुत बहुत थैंक और आप लोग देखियेगा, ताम अच्छा लगे आप लोग, तैंक यू, तैंक यू, देनेज बलराज, choreographer, I think, Sound of Water में इसे, फिल्म के टाइटल से मनला, जो कापी अच्छा response मिला, और specially मेरे ख़ल से, फिर्स ताइम इस तरह के पुश्यटी हुई है, कि फिल्म के टाइट जो है इसमें, वो एक डिफरेंट है, और मैंने काफी महनद की है, जिसमें मेरे गाल से एक आइटम सॉंग में ने पिच्छाइज किया, जो, आ, अक्षे कुमार के फिल्म में, वो लीड रोल में मलाव, उसमें भी उसने, सोलो डांस किया था, तो ये फिल्में भी लिड्की है, जो फॉरिन रिजिए, बाट वो गाना स्टास्टिक है, मैंने काफी अच्छा पिच्राइज किया है, प्लीज आप देखेगा, था जिसमें का हिस्सा आप रही, किता वक लगा आपकोई सुमोची प्राइज के लिए और किस्रासी ज़नी रही है, जिसमें का हिस्रासी ज था एक्रप्ट हम ढ yen IKT व्मयन गया था, इस पे काफी वक्शब्स हुए है, काफी प्रपरेश ही है, लात दिन इस पे काफी महनत की है और जब हम शूट ए शूट में न हुआ था यह न हिवे आए शूट अर राइपूर छाफ हमें हुए TAK रही यख़ने अर टीम के थिंआ हमारे जोग प्रड्यूसर थे श्रवन कुमार जी ने ट्राइ किया कि हम लोगों को बैसे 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 वहां पर दी चाहे काफी अच्छा अच्छी तरीकी से हमें रखा गया था महां पर काफी मुवी का जो कौन सब्सक्ता काफी यूनिक था तो हमें एक काफी ये बहुत बड़ा ब्रेक था हमारे लिए कि हम बॉलिवीड इंड़स्ट्री में अच्छीक काम करें तो इसमें जो महनत की गई है काफी बहुत ज्यादा महनत की है हर बंदे ने इस टीम की श्रवन कुमार जी ने तो काफी की हुई है कि यह वो उनका यह ड्रीम प्राजक्त है और उनके साथ-साथ हम सब तीम ने दिन रात आच्टिवी काम किया इस पर हमारी मीन भी काफी साक्रपाइस की गई है इस पर इस एक मुवी की वज़े से हमने आगे काफी काम्याबी हासल की है और करी जा रहे है गॉडब्लस की और भी तरक्की करे और होफिली आप सब को हमारा काम अच्छा लगए था था अपसे जुड़े में किस पर से जुड़े स्टोरी के आपने लिखी है कि से वांने लिखा बताई ही इस बताई ही देटेल में इसके पहले मैं गवर्मेंट आफिसर था राइपूर में इसे जोन कमिशनर में था मैंने पानी के समस्या को बहुत नजदीक से रूबरू होकर देखा है मेरे को बड़े तकलीब होती थी कि मैंने देखा कि पानी इतना वेस्ट जा रहा है लेकिन उसका मेनेजमेंट नहीं है एक रिक्षा थे कि मैं इस पर एक फिल्म बनाओ मैंने बहुत कोशिस किया कि मेरी बातें पुब्लीक तक जाए पर वो पुछ लोगों तक जाते थी हम सब के सामने नहीं पहुंचा पाते थे तो मैंने सर्विस से पहले सबसे पहले मैंने दोसा पहले सर्विस से रिजाइन किया अपने इस्टिफा देने के बाद मैंने स्टोरी लिखना चालू किया करीब छे मेने मैंने स्टोरी लिखने के बाद पिछले एक साल पहले फिर मैंने इसका स्क्रिप्ट काम करना चालू किया कि मैं पिक्चर बनाओ और मैंने कास्टिंग किया मुंबई आकर कास्टिंग किया और बेसिकली तो मैं रायपूर अच्छा प्रयोग मिला और मैंने यहां पर कास्टिंग की और लोगों को लिए और मैंने फिल्म बनाने के बाद दूसरी प्राब्लम मेरे साथ आई कि एडिटिंग जो मैं नहीं जानता था एडिटिंग में मुझे काफी कुछ करना पड़ा एडिटिंग के बाद फाइनली य कि अवार्ड के लिए जा तो मैंने इसको एडिक लिए जा सेंसर के पहले मुझे इसका चार-पांच एवार्ड मिले हैं उसमें फस्ट ट्राइम फिल्मेकर सेशन 2019 इंटरेशनल फिल्मेकर एस्टियासन में मुझे प्राइस मिला सेकंड लिफट आप ग्लोबल नेटवर्क इंटरेशनल फिल्म फेस्टिवल है उनाटेट केंगम का वहां से भी मुझे एवार्ड मिले इस्टेट जेकेट गुरिल्ला फिल्म फेस्टिवल यहां से भी वार्ड मिले यह सब फारें के थे प्लस इंडिया के दबुद्धा इंटरेशनल फिल्म फेस्टिवल यह कूने म हमारे फिल्म को समझ के पूरे ग्रूप ले वहाँ जो एवाड फंक्शन चला तो उसमें एक पोदे का विच्रण किया गया है कि अगर हम एक पोदे भी लगाएं तो हमारे इन्वारोमेंट को और जल के आश्कता को पूरा हो यह मेरे लिए बड़ा खुजी के दिन था इसके इस एवाड लेने के पास मेरे इच्छा हुए कि अप फिल्म को रिलीज किया जा है उसके लिए मेरे टीम को मेहनत करें पड़ी और आज पैनली वो दीन आ गया जब हम यहां प्रिमेर कर रहे हैं और कल से हमारी फिल्म साउंड आफ वाटर आल वर इंडिया में रिलीज होने पानी के समझसे का समधान करेंगे तो हमको फ्यूचर में कोई प्राब्लम नहीं होगी इसमें हमने यह भी बताया हुआ है कि 200-400-500 साल बात हमारे पास पैसे तो रहेंगे पानी नहीं रहेगी और पानी जस्त लाइके करेंसी हो जाएगी जब किसी चीज को आपको जुरत प पुरी होगी पैसा हुसमें कोई काम नहीं आएगा इसकीज को में के फिल्म के माद्यम से लिखाया है अप्रिया चाहेंगे इस पर्म का हिससाब किस सरह से रही किससे अपूश किया गया था और किते एक खूश है चीज किस दिनी होगी है जहां पर अप्रिया था था अप्रिया यह अप्रिया आपको इस अप्रिया है किस दिनी है अजक्ता कि यहां पर पर फूश किया है और पानी की जो इंपोर्टंस भूमें बाद में समझाएगी और उसके ये भी दिन इतम सॉंग तोगेदर कॉल 1-2-3-4 इस वेरी फॉन सॉंग, इस तोटली पार्टी एंड आप लोगों को पसंदा है विक्वास मैं डेबु आप लोगों को पसंदा है It's very difficult to trust a singer with a new song and you know to have the faith that the person will do the song work well and you know, the way, the vision that the music director has and I am very glad that we could share that vision with us How would you like to speak about your new singer? I would thank all my a their first because there was part of a parcel and Shplain Jei main because we are here and we got this platform अप लोग देखिये और मुझे उम्मीद है कि आपको हर गन अच्छा लगेगा एंदेज शेरिट और एंदेगे टाइट टाइट पिस हम पिस तरफ दुडी हुई एक हिस्सा आपने इस फिल्म का एक पार्ट हो आपके जो गाने आपने रिखना यह उसके बारे में कुछ बताएंगे मैं? अश्यू बताएंगे यह आपको गुनला जाएंगे? प्हले आपूटाइंगे नहीं करे लिख स्थान्स पछे पीस्डीद düşने दसे बताएंगे और श्रमाण ची को, I would like to congratulate for a super movie, a very good movie I can just get to look at. So, thank you so much. मेंस तो लाइनी प्रेसाचाह जो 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 किया है. वो, अन्यूरा जो लिए, देरिक, खौन का नियूरा जो जार जो जो जाने। श्रीक, जो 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 जो. मेरे जद्वात ही मेरे रहते है ये अपने लों ही तारे तुम हो तो हो काईनाओ जिन्दगी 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 ते तक है मेरे जिन्दगी तुम हो तुम हो तुम है मेरे जिन्दगी ते तुम है मेरे जिन्दगी ये रहें दो नहीं प्रव दो जो एल्ग कर दो सेंगर के अधरती आर्ख अगार कर दो, स्याक्तर सकत्र अगरा है, वहां सब्सक्राइब कुछ दो आखायर के अधर्छू कि वेडर है यदुर्शं के अगरप्स्स के नहीं को नहीं है, यहां में दो रहा ऐसे बिढिए इसले क